हाँ तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने कॉन्टैक्ट फोर्सेस पढ़ा था। तो ये था contact forces between two surfaces in contact, ठीक है, between any pair of surfaces जो कॉन्टैक्ट में होगा, कोई भी दो सरफेस जो कॉन्टैक्ट में होगा उनके बीच में एक नॉर्मल फोर्स लगता है जिसको परपेंडिकुलर टू द कॉन्टैक्ट, मतलब परपेंडिकुलर टू द कॉन्टैक्ट जो कॉन्टैक्ट फोर्स लगता है उसको नॉर्मल बोलते हैं, और parallel to the contact plane जो फोर्स लगता है उसको फ्रिक्शन बोलते हैं। फ्रिक्शन डिटेल में हम लोग आगे ही पढ़ेंगे। नॉर्मल के लिए क्या था डायरेक्शन, नॉर्मल का डायरेक्शन हमेशा ऐसा था कि वो दोनों ऑब्जेक्ट्स को दूर करना चाहता था, ठीक है। ओके, अब इस लेक्चर में हम लोग, लेक्चर नंबर फाइव है, इसमें हम लोग टेंशन के बारे में पढ़ेंगे। तो tension in a string या rod, ये क्या होता है, ठीक है। ओके, तो सपोज़ आपके पास है यहाँ पे एक रस्सी है, ठीक है, और ये रस्सी का पॉइंट पी है। तो पॉइंट पी के लेफ्ट साइड वाला जो रस्सी का भाग है उसका कुछ नाम रख देते हैं, मान लो ए पी, और पॉइंट पी के राइट वाले भाग का नाम रख देते हैं ए पी बी, ठीक है। आप ए को कहीं भी ले सकते हो, खाली पॉइंट पी के लेफ्ट में ले लो, और बी को कहीं भी ले सकते हो, मान लो पॉइंट पी के राइट में ले लो, ठीक है। तो रस्सी में बेसिकली तीन पॉइंट्स है बातचीत करने के पर्पज़ के लिए, है ना। अब टेंशन एट पॉइंट पी क्या होता है वो मैं बताऊंगा, ठीक है। तो मान लेते हैं पी के लेफ्ट वाला जो पार्ट है यानी ए पी भाग, ये ए पी भाग जो है पी के राइट वाले भाग में यानी पी बी भाग पे जो फोर्स लगा रहा है ना, उस फोर्स के मैग्नीट्यूड को हम लोग बोलते हैं टेंशन। वैसे ही पी के राइट वाला भाग जो कि पी बी भाग है, वो पी के लेफ्ट वाला भाग यानी पी ए भाग पे जो फोर्स लगा रहा होगा उसका मैग्नीट्यूड को हम लोग बोलते हैं टेंशन, ठीक है। तो टेंशन एट पॉइंट पी ये बराबर होगा common magnitude of force exerted by parts on either sides of P on each other, ठीक है। P के इधर साइड्स में जो पार्ट्स है वो एक दूसरे पे जो फोर्स लगाएंगे उसको हम लोग बोलते हैं टेंशन, ठीक है। टें-, उसका फोर्स का मैग्नीट्यूड को, है ना। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि पॉइंट पी पे टेंशन की वैल्यू ट्वेंटी न्यूटन है। पॉइंट पी पे टेंशन की वैल्यू कितना है, ट्वेंटी न्यूटन, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, force by AP वाला भाग ऑन PB वाला भाग will be equal to 20 newton. Direction अभी नहीं बता रहा हूँ यहाँ पे। और वैसे ही फोर्स बाय PB वाला पार्ट ऑन AP वाला पार्ट भी क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड वाइज 20 न्यूटन, ठीक है। अब टेंशन का डायरेक्शन जो होता है वो हमेशा अट्रैक्टिव रहता है, मतलब AP वाला भाग PB वाला भाग को अपनी तरफ खींच रहा होगा, तो AP वाला भाग PB वाला भाग को अपनी तरफ खींच रहा होगा, वैसे PB वाला भाग AP वाला भाग को अपने तरफ खींच रहा होगा, ठीक है। तो tension force हमेशा ऐसा लगता है एज if दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। और नॉर्मल फोर्स जो पिछले लेक्चर में पढ़े थे वो ऐसा लगता है एज if वो दोनों एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं, है ना। तो tension acts in such a way that it appears to be attractive, ठीक है। याद रखना अट्रैक्टिव और रिपल्सिव ये सब सब तरीका है टेंशन या नॉर्मल का डायरेक्शन जानने का, ठीक है। एक्चुअली में यहाँ पे मतलब कोई सेंस नहीं बनता ये सब अट्रैक्टिव बोलने का, है ना। लेकिन आप अट्रैक्टिव याद रखोगे, टेंशन अट्रैक्टिव होता है तो आपको आइडिया रहेगा हमेशा कि टेंशन का डायरेक्शन क्या ड्रॉ करो। तो इसके और कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं टेंशन का डायरेक्शन का, है ना। तो याद रखना टेंशन बाय डेफिनेशन वो मैग्नीट्यूड की बात करेगा बस, मतलब टेंशन किसी पॉइंट पे आप बताओगे तो डायरेक्शन बताना की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत नहीं मतलब कोई मतलब भी नहीं है ना, ना ही ज़रूरत है और ज़रूरत इसलिए भी नहीं है, मतलब वो सेंसलेस हो जाएगा, इसलिए ज़रूरत नहीं है कि हमें कॉमन मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स बताना है, ठीक है। टेंशन की डायरेक्शन तो तब पता चलेगी जब हम लोग पता करेंगे या जब हम लोग पता करना चाहेंगे या बताना चाहेंगे कि किस साइड किस साइड पे फोर्स लगा रही है, जब उसका डिस्क्रिप्शन देंगे तब, है ना। अब अगर बोलोगे टेंशन लेफ्ट की तरफ है तो सेंस नहीं बनाता, ठीक है, क्योंकि ये वाला पार्ट इसको लेफ्ट की तरफ खींच रहा है और ये वाला पार्ट इसको राइट की तरफ खींच रहा है ना। तो ये इस पे टेंशन लेफ्ट की तरफ लगा रहा है और ये इस पे टेंशन राइट की तरफ लगा रहा है, ठीक है ना। तो टेंशन का डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं अनलेस आप ये बताओ कि किस ऑब्जेक्ट पे आप टेंशन का फोर्स निकाल रहे हो, ठीक है। तो जैसे अगर पीवी वाले पार्ट में एपी वाले पार्ट के द्वारा टेंशन किस तरफ है, वो लेफ्ट की तरफ है। वैसे एपी वाले पार्ट में पी वाले पार्ट के कारण टेंशन किस तरफ है, वो राइट की तरफ है, ठीक है। दोनों एक दूसरे को खींच रहे होंगे, है ना। तो ये चीज़ फिर से यहाँ पे देख लो ताकि ये ध्यान रहे। पी ए वाला भाग पी वाले भाग को अपने तरफ खींच रहा है 20 न्यूटन से, और पी ए वाला भाग पी ए वाले भाग को अपने तरफ खींच रहा है 20 न्यूटन से। तो पॉइंट पी पे टेंशन हम लोग क्या बोलेंगे, 20 न्यूटन, ठीक है। ओके, अब इसके बाद ये होने के बाद अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं जिसमें आपको टेंशन की डायरेक्शन पता चलेगी। मान लो एक ब्लॉक है दो के जी का, ठीक है, वो किसी रस्सी से हैंग्ड है और यहाँ पे, और रस्सी का दूसरा एंड जो है मान लो किसी रूफ टॉप पे है, जो भी है, ठीक है, कोई सपोर्ट है ऊपर में। अब अगर हमें पूछा जाए ए पे टेंशन बताओ, बी पे टेंशन बताओ, और कोई पॉइंट है सी पे टेंशन बताओ, एंड सो ऑन, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है ना। और मान लेते हैं फॉर द टाइम बीइंग कि जो रस्सी है इसका मास ज़ीरो है, रस्सी का कोई मास नहीं है, ठीक है। तो अगर मुझे बी पे टेंशन पूछा गया है तो मैं क्या करूँगा, मुझे पता है अगर मैं इस टू के जी के बारे में सोचूं तो टू के जी के कॉन्टैक्ट में बस रस्सी है और कोई भी चीज़ नहीं है ना। तो टू के जी के ऊपर, तो अगर हम लोग दो के जी पे फोर्सेस ड्रॉ करें तो दो के जी पे पॉइंट बी पे जो भी टेंशन की वैल्यू होगी, मान लेते हैं पॉइंट बी पे टेंशन की वैल्यू टी बी है, है ना। तो इस दो के जी को पॉइंट बी के ऊपर वाला जो भाग है यानी रस्सी, वो अपने तरफ खींच रहा होगा टी बी से, ठीक है। और इस दो के जी को अर्थ जो है अपने तरफ खींच रहा होगा एम जी से, ठीक है। तो टी वी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एम जी के बराबर। क्यों? क्योंकि ये चीज़ एक्सेलेरेशन इसका ज़ीरो है, तो एक्सेलेरेशन ज़ीरो है तो नेट फोर्स ज़ीरो होना चाहिए। अगर दो ही फोर्स लग रहे और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में लग रहे तो नेट फोर्स तभी ज़ीरो हो सकता है जब इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड सेम हो, ठीक है। तो पॉइंट बी पे टेंशन आपने निकाल लिया, ये है ट्वेंटी न्यूटन, है ना। वैसे करके आप पॉइंट सी पे टेंशन निकाल सकते हो, पॉइंट ए पे निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे पॉइंट ए का दिखाई देते हैं वो, तो पॉइंट ए पे टेंशन निकालने के लिए आप क्या करोगे, आप इसको देखोगे, पूरे रस्सी और ब्लॉक, इसको बारे में सोचो आप, ठीक है। इसका एक्सेलेरेशन हमें क्या दिख रहा है, इसका एक्सेलेरेशन भी हमें ज़ीरो दिख रहा है। तो अगर इसका एक्सेलेरेशन ज़ीरो दिख रहा है तो इसके ऊपर भी नेट फोर्स ज़ीरो होना चाहिए। अब इस पूरे चीज़ के कांटेक्ट में कौन है, रूफ है, ठीक है। और रूफ इस पूरे चीज़ के कांटेक्ट में किस पॉइंट पे, ए पॉइंट पे है। तो अगर पॉइंट ए पे टेंशन की वैल्यू टी ए, तो पॉइंट ए के ऊपर वाला भाग पॉइंट ए के नीचे वाला भाग यानी इस चीज़ पे टी ए ऊपर की तरफ लगा रहा होगा, है ना। वही टेंशन हमेशा अट्रैक्ट करता है, ठीक है। मैं इसके ऊपर छत वाला फोर्स बता रहा हूँ, ठीक है ना। पॉइंट ए के कांटेक्ट में रूफ है, छत है, तो छत जो है पॉइंट ए पे फोर्स लगा रहा होगा ऊपर की तरफ, है ना। और प्लस ग्रेविटी इस पूरे चीज़ को नीचे की तरफ खींच रही होगी। पूरे चीज़ का मास कितना है, टू के जी प्लस ज़ीरो के जी, क्योंकि इस रस्सी का मास हम लोगों ने ज़ीरो माना था, तो ये हो जाएगा टू जी। तो पॉइंट ए पे टेंशन भी टू जी के बराबर है, क्योंकि ये चीज़ का एक्सेलेरेशन ज़ीरो है, मतलब नेट फोर्स ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है। वैसे करके पॉइंट सी पे भी निकालोगे तो आप टेंशन की वैल्यू आपको ट्वेंटी न्यूटन मिलेगा, है ना। एक जनरल रिजल्ट है कि मासलेस रोप के हर पॉइंट पर टेंशन सेम होगा, एटलीस्ट ऐसे रोप पे, है ना। वो पुली उली पे मासलेस रोप आ जाएगा, फिर वो उसमें अलग अलग आ जाएगा, ठीक है। अगर पुली का मास हो रहा तो, तो रोटेशन में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, अभी के लिए ये चीज़, ठीक है ना। तो टेंशन पे इससे ज़्यादा बातचीत हम लोग नहीं करेंगे।
वो फिर हम लोग क्वेश्चंस में करेंगे, ठीक है।
आप कुछ भूल रहे हो।
ईमानदारी से बताना, करना है नहीं करना?
करना है, करना है।
तो करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?